मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम के अध्यक्ष का दायित्व संभालने के बाद शैलेंद्र बरुआ दतिया के पितांबरापीठ पहुंचे। दतिया में मां बगलामुखी के दर्शन कर मां का आशीर्वाद लिया। तो वहीं सिखों के दसवें गुरु गुरु Govind सिंह के पुत्रों के बलिदान दिवस को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने को लेकर पीएम मोदी द्वारा लिए गए फैसले का स्वागत भी किया। पूर्व संगठन मंत्री एवं मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम के अध्यक्ष शैलेंद्र बरुआ दतिया पहुंचे, जहां उन्होंने प्रसिद्ध शक्तिपीठ एवं सियासत की देवी कहे जाने वाली मां बगलामुखी के दर्शन किए। पाठ्य पुस्तक निगम का अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार शैलेंद्र बरुआ दतिया पहुंचे। दतिया में मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने बताया कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिखों के दसवें गुरु गुरु Govind सिंह के पुत्रों के बलिदान दिवस को वीर बाल दिवस के रूप में घोषित करके युवा पीढ़ी को एक संदेश दिया है कि देश की रक्षा के लिए भले ही सर कट जाए, लेकिन पीछे नहीं हटे।
हम सब लोग जानते हैं कि गुरु Govind सिंह जी का अपने धर्म के लिए और इस देश के लिए क्या योगदान है। प्रधानमंत्री जी ने कोई ये राजनीतिक इशू नहीं है, राजनीतिक मुद्दा नहीं है। और हमारी जो आगे आने वाली पीढ़ी है, जो बच्चे हैं, उनको संस्कार मिले, उनको एक दिशा मिले, उनको प्रेरणा मिले कि गुरु Govind सिंह के चारों बेटे जोरावर सिंह, बख्तियावर सिंह, जो एक नौ साल की उम्र का, एक छः साल की उम्र के बच्चे, जो विधर्मियों द्वारा उनको दीवार में ज़िंदा चिनवा दिया और उन्होंने कहा कि हम इस धर्म नहीं बदलेंगे, तो उनसे ऐसे बच्चों को प्रेरणा मिले आगे आने वाली पीढ़ी को, तो इसलिए वीर बाल दिवस करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने घोषणा की है और उसके लिए प्रेरणा मिले बच्चों को। तो ये कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है, लोग उसको राजनीतिक मुद्दा मान सकते हैं। चुनाव अपनी जगह है, लेकिन देश अपनी जगह है। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी ने बहुत सही समय पर सही निर्णय किया है और आगे आने वाली पीढ़ी ऐसे वीर बच्चों से, वीर जो शहीद हुए हैं उनसे प्रेरणा ले।
वहीं पाठ्य पुस्तक निगम के अध्यक्ष शैलेंद्र बरुआ ने पीएम मोदी के साथ हुए पंजाब हादसे की भी जमकर निंदा की। Bureau report, MP news TV, Datia.